करिश्पा सिंग, प्रणाम गुरू जी, कभी कभी वर्क करते करते, वक्त फॉर्ट्स ज्यादा हो जाते हैं, वर्क करते वक्त भी अवेर कैसे रह सकते हैं थौट्स जो है हमारे को इस मूवमेंट में जो है तहने नहीं देते हैं थौट्स या तो जो है हमारे पास में हमें ले जाते हैं या फिर जो है हमारे को फ्यूचर में ले जाते हैं या तो हमें मेमोरी में ले जाते हैं या हमें इमाजिनेशन में ले जाते हैं जब thoughts आ रहे हैं बात यह है कि बहुत बार thoughts जो करते हैं लेकिन आप उसको घुटित नहीं कर रही है उन की तरव जो है ध्यान नहीं दे रहे हो जब कोई थ Civ थार्ट चल रहा है ne constantly अगर वो चल रहा है, अगर आप उसको जो है इग्नोर कर रहे हो, उसकी तरफ जो है ध्यान नहीं दे रहे हो, तो वो आसपास घुनता रहेगा आपके. थौट भी एक तरह की उर्जा है, जो कि आपके आसपास घुनती रहती है, क्योंकि वो कहीं नहीं आप ही ने क्रिएट करी है, वो आप ही की जो है छोड़ी हुई जो है एक उर्जा है, अब यहाँ पे सरफ एक चीज समझने की बात है करिश्मा, कि जब वो थौट, जब आप स देखना शुरू करो, जैसे ही देखोगे तो इस मूमिट में आ जाओगे, इस शन में आ जाओगे, फिर ना पास्ट में रहोगे, ना फ्यूचर में रहोगे, तुम अभी और यहीं हो जाओगे, थौट को जैसी अड्रेस करोगे, तो इस शन में आ जाओगे, और जैसी इस तो फिर वो thought क्या कहना चाहता है, उसको तुमने address कर लिया, वो तुम्हें मुक्त कर देता है, वो तुम्हारे को जो है release कर देता है, इसलिए करिश्मा, जब कुछ काम कर रहे हो, वो जो thought आ रहा हो, तो थोड़ी दर उस वक्त आँख बंद करके बैठे, एक बार को पूरी तर करना से confront कर लो, और गुजर जाओ, कि क्या कहना चाहता है ये thought, उसको address कर लिया, तो फिर वो thought की जो उर्जा है, वो मुक्त हो जाएगी, thought दूसरे शबदों में एक तरह का प्रेट भी है, एक तरह का भूत भी है, और ये भूत आसपास मंडराते रहते हैं, जब तक कि तुम उनको जो है, address नहीं करते हैं, जब तुम इन भूतों से बात कर लेते हो जब तुम इनको एड्रेस कर लेते हो जब तुम इनको देख लेते हो उसी शन जो है यह से जो है मुक्त होना शबू हो जाते हैं और यह अपनी जो उर्जा है वो रिलीस कर देते हैं